You and I, we can fly anywhere you wanna.
Hello दोस्तों, नमस्कार। रिम्पी राइजर की रसोई में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई, जो स्वाद में मार्केट के महँगी मिठाई को भी आ, फेल कर देगा। और ये किचन में रखे थोड़े से सामान में ही बन जाता है। और इसकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये मात्र दस मिनट में ही रेडी हो जाता है और ये बहुत बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर रेडी होता है। तो चलिए इस मिठाई को बनाना हम लोग शुरू करते हैं। इसके लिए
Anywhere you wanna go, find a place we can hide. We can make it on our own. Go along for a ride.
इसके लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी वो मैं बताती हूँ आपको। तो सबसे पहले हमें ब्रेड की स्लाइस चाहिए। आपको जितनी मिठाई बनाना हो आप उतनी ही ब्रेड की स्लाइस लीजिए। यहाँ पर मैं पाँच से छः ब्रेड की स्लाइस ले रही हूँ। और ब्रेड की स्लाइस के जो किनारा है ना, ये ब्राउन वाला जो थोड़ा सा कड़ा भी होता है, इसे निकाल लेंगे। जो हार्ड होता है ना उसे निकाल कर ब्राउन वाले के पीस को अलग कर देंगे। और हमें सिर्फ वाइट वाइट ब्रेड चाहिए। और ये साइड वाला जो ब्रेड है इसे फेंके नहीं, इसे आप ड्राई रोस्ट करके इसे पीस कर और नमकीन वगैरह या कुछ भी बनाने के लिए काम आ जाता है। अब इन स्लाइस को छोटे छोटे टुकड़ों में इस तरह से देखिए तोड़ लेंगे। सभी के सभी ब्रेड की स्लाइस को इसी तरह तोड़ लेंगे। यहाँ पर मैं पाँच छः ब्रेड ले रही हूँ, आपकी इच्छा है आप इससे भी ज़्यादा ले सकती हैं, लेकिन इससे कम लेंगी तो जो मिठाई है ना वो बहुत कम बनेगा, इसलिए आप कम से कम छः से सात स्लाइस ज़रूर लें। अब इसे ड्राई रोस्ट करेंगे, यानी कि जो ब्रेड है इसे मीडियम आंच जो है मीडियम आंच पे या फिर स्लो भी कर सकती हैं, उस पर आप बिना घी बिना तेल के इसे रोस्ट कीजिएगा जब तक ये इसकी जो सारी नमी है वो ख़त्म ना हो जाए। जब इसकी सारी नमी ख़त्म हो जाएगी ना तो ये एकदम क्रंची टाइप का बनकर जो है वो तैयार होगा। तो इस तरह से आप कोशिश कीजिए, देखिए जैसे जैसे इसकी नमी ख़त्म होगी वैसे वैसे ये क्रंची बनने लगेगा। हाथों की सहायता से देखिए ऐसे तोड़ेंगे ना तो ये सारा मैश हो जाएगा इस तरह से। अब हमारे जो है ना ये रोस्ट रोस्ट हो गया है और इसे एक तरफ रख लेंगे और उसी पैन को साफ़ करके इसमें एक छोटा चम्मच घी डालेंगे। ये ये भी ऑप्शनल है, आप चाहें तो घी नहीं भी डाल सकती हैं, इसके बगैर भी हमारी जो मिठाई है ना वो काफ़ी टेस्टी बनेगी। लेकिन यदि कहते हैं ना मिठाई में यदि देसी घी पड़ जाए तो मिठाई और स्वादिष्ट तो बनता ही है, एकदम महंगे स्वाद वाली मिठाई तैयार होती है। इसलिए हम जब भी बनाते हैं ना मिठाई तो उसमें एक चम्मच देसी घी डाल देते हैं तो स्वाद और भी बढ़ के आता है। एक गिलास इसमें दूध डाला है, दूध हमारा जो है वो उबलने लगा है, तो इसमें जब दूध हमारा उबल जाए तो इसमें स्वाद के अनुसार चीनी डालेंगे। यहाँ पर देखिए मैं हाफ हाफ चम्मच चीनी ले रही हूँ, चार बार ली हूँ। आप चाहें तो एक चम्मच फूल करके और दो बार डाल सकते हैं, यानी कि इसमें सिर्फ दो चम्मच चीनी डालेंगे, इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। इतने में हमारी जो मिठाई है ना काफ़ी टेस्टी तैयार होगी, बहुत ज़्यादा मीठा नहीं और बहुत कम भी मीठा नहीं, इतना ही हमारा जो चीनी है वो सफिशिएंट है। अब यहाँ पर मैंने देखिए नारियल है, इसे सूखा वाला नारियल है, इसे मैंने मिक्सी में बारीक पीस लिया है। आप चाहे तो कद्दूकस भी कर सकती हैं या मार्केट वाली जो नारियल का बुरादा मिलता है ना, जिसे डेसिकेटेड नारियल बोलते हैं, आप वो भी ले सकती हैं और लेकर इसमें मिक्स कर लेती हैं। मैं यहाँ घर में मेरे पास यही पड़ा हुआ था तो मैंने यही इसमें डाला है।
अब इसे डालकर इसमें मिक्स करेंगे। अब हमने जो वो ब्रेड का जो चूरा तैयार किया था ना ड्राई, अब उसे क्या करेंगे, मिक्सी में पीस लेंगे इस तरह से। देखिए इस तरह से पीस कर एक अच्छा सा पाउडर तैयार कर लेंगे और उस पाउडर को इसमें डाल देंगे। और डालकर देखिए किस तरह से उबलने लगा है। डाल के और इसमें मिक्स करेंगे। इसे तब तक मिक्स करेंगे, चलाते रहेंगे जब तक ये इसकी ये थिक ना हो जाए, यानी कि ये जमने की स्थिति में ना आ जाए, तब तक इसे क्या करेंगे हम लोग, इसे चलाते रहेंगे। देखिए किस तरह से कढ़ाई छोड़ना ये शुरू कर दिया है। अब इसमें दो चम्मच मिल्क पाउडर डालेंगे। ये ऑप्शनल है, आपकी इच्छा है तो आप डालिए, यदि आपके पास है तो डालिए और नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप इसके बगैर भी इस मिठाई को बहुत ही आराम से बना सकती हैं। यदि आपको और टेस्टी बनाना है और आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप क्या कीजिएगा कि दो गिलास इसमें दूध डाल दीजिएगा, तो हमारी जो मिठाई है ना वो काफ़ी टेस्टी बनकर रेडी होगी। तो आप ये कोशिश कीजिए कि जो आपके पास सामान हो आप उसी सामान में बनाइए। कई बार क्या होता है ना कि हम बनाना कुछ चाहते हैं और उसमें से कोई एक सामान नहीं रहता तो हम नहीं बना पाते हैं, तो इसलिए ये प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। आपके पास जो भी हो आप वही डाल के आप बनाइए, मिठाई जो है काफ़ी टेस्टी बनेगी। देखिए हमारी जो ये पेस्ट है ना ये अच्छा से रेडी हो गया है। इसका जो घी है वो ऊपर तक आने लगा है, देखिए, और चिकना भी हो गया है, इसका डो एकदम चिकना तैयार हो गया है। अब कढ़ाई भी ये छोड़ दिया है। अब इसको एक बार और चेक करके देख लेते हैं, इसे हाथ में लेके और इस तरह से गोल गोल करके देखेंगे। देखिए यदि चिकना है, हाथ में नहीं लग रहा है, इसका मतलब कि हमारी जो पेस्ट है वो एकदम तैयार हो गई है। देखिए अब इसे मैंने एक तरफ निकाल कर इसे ठंडा करने के लिए रख दिया। हमारा जो पेस्ट है वो ठंडा हो गया है और इसमें से एक हिस्सा थोड़ा सा निकाल कर रख लेंगे, यानी कि चार चम्मच भर ही इसे निकाल कर रख लेंगे अलग से। इसका हम आगे प्रोसेस बताऊंगी कि इसको क्या करना है। एक बार और और एक एक बात का और ध्यान रखिएगा कि जब आप इसे फ्लेम ऑफ करें ना तो थोड़ी देर तक इसे चलाते रहिएगा, छोड़िएगा नहीं, क्योंकि कढ़ाई या पैन जो है वो गर्म रहता है, छोड़ देते हैं तो वो नीचे चिपक जाता है। देखिए अब यहाँ पर मैंने येलो कलर का फूड कलर डाला है, ये एकदम ऑप्शनल है, आपके पास हो तो डालिए और नहीं हो तो आप चाहें तो हल्दी भी डाल सकती हैं। देखिए इसमें कलर लाने के लिए मैंने यहाँ पर फूड कलर डाला है और डालकर इसे मिक्स कर लूँगी अच्छे से। यदि स्पैचुला से नहीं होता है तो आप हाथ से कर लीजिए। देखिए ये मैंने मिक्स कर लिया है। अब मिक्स करके एक तरफ इसको बाइंड करके रख देंगे। अब हमने जो वो एक हिस्सा निकाल के रखा था ना, अब इस एक हिस्से को ये दूसरे कलर से इसको क्या करेंगे कि मिक्स करेंगे। यहाँ पर मैंने ऑरेंज कलर लिया है, आपकी इच्छा है आप कोई भी कलर इसमें ले सकती हैं, ऑरेंज लें, येलो लें, रेड लें, ग्रीन ग्रीन लें, कुछ भी कलर लेकर आप इसे बना सकती हैं। जो आपको मन करे, जो आपको पसंद हो, आप वही कलर इसमें डालिएगा। मैंने यहाँ पे ऑरेंज कलर डाला है और डालकर इसे मिक्स कर लिया है। देखिए इस तरह से, देखिए अब इस तरह से छोटा-छोटा गोला बना लेंगे, छोटी-छोटी गोला बनाएंगे, बहुत बड़ा नहीं बनाना है। देखिए इस तरह से।
इस तरह से गोल गोल बनाकर इसे रख लेंगे, जितना बनता है आप उतना बनाकर रख लीजिएगा। आप इसे छोटा भी बना सकती हैं, ज़्यादा बनाना चाहें तो इसे छोटा भी बना सकती हैं, पर मैंने देखिए मीडियम साइज़ का छोटा छोटा गोला बनाकर एक तरफ रख लिया है। देखिए इसमें दस से बारह गोले मेरे बने हैं, यानी कि दस से बारह मेरी जो है वो मिठाई तैयार होगी। अब हमने जो ये पीला वाला तैयार कर रखा है ना, इसमें से एक गोला लेंगे, जो हमने अभी ऑरेंज कलर वाला गोला लिया था ना, उससे थोड़ा सा ज़्यादा गोला लेंगे और इस तरह से हाथ में लेके और देखिए हथेली पर इस तरह से फैला लेंगे और ऑरेंज वाला जो गोला हमने लिया था उसको इसके अंदर डालकर इसे देखिए इस तरह से क्या करेंगे, लपेट लेंगे, चारों तरफ से ऑरेंज ढक जाए। हमारा देखिए गोला तैयार हो गया ना। आप इसे आप चाहें तो इस तरह से भी बना कर रख सकती हैं या इस तरह से इस तरह से ओवल शेप में भी बना सकती हैं, इस तरह से लंबा भी बना सकती हैं, इसे चपटा भी बना सकती हैं, आपको जैसी इच्छा हो आप इस तरह से शेप तैयार कर लीजिए। ये देखिए है ना, बहुत ही आसान ये रेसिपी, बहुत आसानी से ये बन जाता है, बहुत ज़्यादा इसमें मेहनत नहीं करनी पड़ती है, बस मात्र पाँच से दस मिनट में ये रेडी हो जाता है। और आप इस तरह से बनाकर सभी के सभी गोलों को रख लीजिएगा। ये देखिए इस तरह से हाथों में करके ऐसे कर देंगे, चिकना चिकना एकदम तैयार हो रहा है। घी डाल दिया है ना हमने, और नारियल में तो ऐसे ही घी होता है। तो देखिए हमारे जो शेप है वो इस तरह से रेडी हो गया है, हमारी मिठाई रेडी हो गई है। अब इसे आप आराम से सजा सकती हैं, चांदी के सिल्वर वर्क से भी चला सजा सकती हैं, यदि आपके पास हो तो सजाइए, ड्राई फ्रूट से ऊपर सजा सकती हैं, जैसी आपकी इच्छा हो, आपके पास जो भी सामान अवेलेबल हो आप उस तरह से इसको सजाइए। बादाम से भी सजा सकती हैं और सजाकर आप सर्व कीजिए। देखिए सभी आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। यदि मेहमान को आना हो तो आप एकदम सस्ते और कम सामान में इसे आप रेडी कर सकती हैं। देखिए मैं आपको इसे काट कर दिखाती हूँ ये कैसा लगता है अंदर से। देखिए बाज़ार के एक्सपेंसिव मिठाई को भी ये पीछे छोड़ देगा, इतना ये स्वादिष्ट बनकर रेडी होगा। देखिए मैं आपको ये देख देख देखिए कितना है ना खूबसूरत लग रहा है। जो पहली बार देखेगा तो सोचेगा कैसे बनाया है ये, किस चीज़ का बना हुआ है ये, ऐसे लग रहा है जैसे कि खोए का बना हुआ है। कोई कहेगा कि ये बेसन का बना हुआ है, लेकिन उनको क्या पता ये तो ब्रेड से बना हुआ मिठाई है और ये काफ़ी स्वादिष्ट एक्सपेंसिव भी तैयार हुआ है, है ना। तो आप लोग एक बार ज़रूर इसे ट्राई करें और यदि आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।